देश के सारे नेताओं को खतम करना चाहते हैं, मोधी जी और इसको दो स्तर के उपर इस मिशंग को चला रहे हैं। राजनेतिक शड्यंत्र रचा केजरीवाल को जूटे केस में जेल भेज दो केजरीवाल को इस्तीफा देना पड़ेगा केजरीवाल की सरकार गिर जाएगा उन्होंने ये शड्यंत्र रचा मैंने कम मैं भी इस्तीफा नहीं दूगा तुम अगर जनतंत्र को जेल में कैद करोगे तो जनतंत्र जेल से चला के दिखाएंगे दोगे सरकार भी जेल से चला के दिखाएंगे कता इस तीफा तुमारे ट्रैक्ट में फसने वाले नहीं है ये अगर हिमन्त सुरेन साब को भी इस्तिफा नी देना चीए था जेल से सरकार चलानी चीए अगर हमने स्तिफा दे दिया ये तो बड़ा अच्छा है इनके लिए जिस राज्य के अंदर ये चुनाव हारेंगे उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार गिरा दो उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार आज मैं अगर दिल्ली की जेल के अंदर रहके दिल्ली की जेल से स्तिफा नी दे रहा वो इस ताना शाही के खिलाफ संघर्श कर रहा हूं इसको समझ लेना है भारत माता की इनकलाब बंडे बंडे आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया इतनी तप्ती धूप के अंदर इतनी देर से इतनी बड़ी संख्या में आप लोग मेरा इंतिजार कर रहे हैं मैं आपका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया दा करना जाता हूं जितने लोग इस वक्त तीवी में देख रहे हैं उन सब दर्शकों का कावी मैं तहीं दिल से शुक्रियादा करना जाता हूँ सबको मेरा नमशकार, सबको मेरा प्रिणाम दोस्तों सीधा जेल से मैं आप लोगों के बीच में आ रहा हूँ आपके बीच में आके बहुत अच्छा लग रहा है पचास दिन के बाद अभी अभी मैं मेरी पत्नी भगवन्तमान साथ हम लोग कनौट प्लेस में हनुमान मंदिर में गये दे हनुमान जी का अशिरवाद लिया, उनके दर्शन किये फिर शिप जी के मंदिर गए, शनी जी महाराज के पास गए उनका सब का अशिरवाद लिया बजरंग बली की खूब कृपा है हमारे उपर, हमारी पार्टी के उपर, देश्वासियों के उपर उनी की कृपा से आज अचानक मैं आप लोगों के बीच में होने तो किसी को उमीद नहीं थी कि चुनाब के बीच में मैं जेल से बहारा जाओंगा लेकिन उपर बजरंग बली की गृपा है, नुवान जी की गृपा है हम लोगों के उपर और चमतकार हुआ हो राज मैं आप लोगों के बीच में हूँ दोस्तों हमारी आम आपमी पार्टी एक छोटी सी पार्टी है दो राज्यों के अंदर है अभी दस साल पुरानी पार्टी है हमारी पार्टी को कुचलने में खतम करने में प्रधान मंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज दिये एक साथ अर्विन केज लिवा मनीज सिसोधिया संजे सिंग, सतिंदर जेन बड़ी बड़ी पार्टीों के अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाएं पार्टी खतम हो जाती है आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज दिये उन्होंने सोचा कि पार्टी खतम हो जाएगी लेकिन ये पार्टी नहीं है ये एक सोच है जितना ये खतम करना चाते हैं उतना ये बढ़ती जाती है ये क्रश करना चाते हैं प्रधान मंत्री जी आम आदमी पार्टी को जो लोग मोदी जी से मिलने जाते हैं वो कई लोग हमें भी जानते हैं वो बाहर आके हमें बताते हैं कि आपके बारे में सबसे पहले मोदी जी से जो भी मिलने जाता है सबसे पहले वो केजरी वाल की और आम आदमी पार्टी की 10 से 15 मिनिट बात करते हैं उनको कहते हैं कि आने वाले समय के अंदर आम आदमी पार्टी ही देश को भविश्य देने वाली है वो खुद भी मानते हैं इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आम आदमी पार्टी को बढ़ने से रोका जाए इनको कुचल दिया जाए ये ताना शाहिए आगर उनको लगता है कि आम आदमी पार्टी आने वाले समय में बीजेपी को चैलेंच देने वाली है आप अच्छे काम करो, आप देश को भविश्य दो, आज आपकी सरकार है केंदर केंदर, आप देश के लिए काम करोगे, आम आदमी पार्टी को कोई पूछेगा ही नहीं, लेकिन आप कुछ काम नहीं करो, और आम आदमी पार्टी को कुचल दो, ये जनतंत्र नहीं है, ये इ साथ 22 75 साल के अंदर इस कोकर किसी पार्टी को और कि उसके नेताओंको प्रतारित नहीं किया गया जिस तरह से अप्रण मENTरी मोधी जी नहें आम आगमी पार्टी को प्रतारित करने की कोशिश किया मेरे को इन्होंने जेल भेज़ दिया प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं ने ब्रश्टाचार से लड़ रहा हूं देश के सबसे बड़े चोड उचक्के और डकैतों को इन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया जिन लोगों को दस दिन पहले मोदी जी कहते थे 70 एजार करोड का इस्दे घोटाला कर दिया थोड़े दिन के बाद उसी अदमियों को अपनी पार्टी में शामिल करके किसी को विप्टी सीम बना देते हैं किसी को मंत्री बना देते हैं और उनके सारे एडी और सीबिया के मामले खतम कर वेते हैं और कहते हैं मैं भरष्टाचार से लड़ रहा हूँ मैं मोदी जी को कहना चाता हूँ भरष्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है तो केजरी वाल से सीखो प्रधान मंत्री जी ब्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई केजरी वाल ने लड़ी है 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक ओडियो मेरे पास किसी ने वाटसअप कर दिया उस ओडियो में मेरा मंत्री किसी तुकान वाले से पांच लाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था विपक्ष को नहीं पता था अप लोगों को याद होगा मैंने अपने खुद मंत्री को CBIE के हवाले कर दिया जेल बेज दिया था अपने मंत्री यह ओती है भरश्टाचार के खिलाफ ड़ाई पंजाब के अंदर मेरा एक मंत्री मेरा एक मंत्री भरश्टाचार में मेरे को पता चला कि वो पैसे मांग रहा है वहाँ पर मान साब ने उसको किसी भी विपक्ष को नहीं पता था, मीडिया को नहीं पता था हमने अपने मंत्री को उपा के जिल में भेज लिया तुम देश के सारे चोर चक्के डखायतो को अपनी पार्टी में शामिल कर लो और केजनी वाल को जीन बेचदोर कहो मैं बरश्टाचार के खिलाफ लड़ रहा हूं तो आप बरश्टाचार के खिलाफ नहीं लड़ रहे हैं परदानमंत्री जी आप देश वासियों को बेवकूप मत समझो बच्चे बच्चे के जुबान के उपर हो रहा है कि सारे चोर चको को अपनी पार्टी में शामिल करके और एडी और सीबिया के सारे केस उनके रफा रफा कर दो केजनी वाल को क्यों गिरफतार किया केजली वाल को गिरफ़तार करके उन्होंने एक मैसेज दिया है सारे देश को कि अगर मैं केजली वाल को गिरफ़तार कर सकता हूँ तो किसी को भी गिरफ़तार कर सकता हूँ किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुमको गिरफतार कर सकता हूँ एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किया हुआ है प्रधान मंत्री जीने बहुत ही खतरना है देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूं समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है वन नेशन वन लीडर देश के सारे नेताओं को खतम करना चाहते हैं मोदी जी और इसको दोस्तर के उपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेता हैं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेता हैं उनको सबको निपता देंगे, उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे, उनको सबको निपताते जाएंगे, विपक्ष के अंदर आज इन्होंने मनीज सिसोधिया को जेल भेज दिया, संज इनके कई मंत्रियों को जेल बेज दिया क्यरेला के सीम के पीछे पड़े हैं अगर ये चुनाव पी जीत गए मेर से लिखवा लो एफिडेविट के ऊपर थोड़े दिन के बाद मंता दीदी जेल में होंगी तेजसभी आदफ जेल में होगा स्टैलिन साफ जेल के अंदर अगर ये चिनाव जीत गए इनों ने बीजेपी का एक नेता नहीं चोड़ा आडवानी ची की राजनीती खतम कर दी अनोंने मुर्ली मनार जोशी की राजनीती खतम करदी सुमित्रा महाजन की शिवराज सिंग चोहान जिसने मध्यपरदेश का चुनाव जीत के दिया इन ल खट्टर साथ की राजनीती खतम कर दी, डॉक्टर रमन सिंग की राजनीती खतम कर दी, अब अगला किसका नंबर है, योगी आदित्यनाद, अगर ये चनाद जीत गए, मेर से लिखवाल दो महीने के अंदर उत्तर प्रदेश का मुख्य मंत्री बदन देंगे, योगी आदित उत्तिनाद की राजनीती खतम करेंगे, उनको भी निप्टा देंगे, यही ताना शाही है दोस्तों, वन नेशन वन लीडर ये चाहते हैं, एक ही ताना शाह इस देश के अंदर बचेगा, हमारा देश बहुत महान है, चार हजार, पांच हजार साल पुराना हमारा देश है, इसके पहले पिछले चार जार साथ में कई मौके आए जब इस देश के ओपर ताना शाहों ने कबजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन ताना शाहों का तख्ता उखाड के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के ओपर गब्जा करने की कोशिश की इस देश की जनता ने उसका तखता उखाड़ के फेक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जनतंतर खतम करना चाहता है आज एक ताना शाह इस देश से लोक्षाही खतम करना चाहता है मैं पूरे तन्मन धन से लड़ रहा हूँ संघर्ष कर रहा हूँ उस ताना शाह के खिलाव 140 करोड लोगों का साथ चाहता हूँ मेरे अकेले के करने से नहीं होगा 140 आज मैं आप लोगों से भीक मांगने के लिए आया हूँ 140 करोड लोगों से 140 करोड लोगों से भीक मांगने के लिए आया हूँ मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वर्ष को मैं सुप्रीम कोट का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ उन्होंने किस दिन दिये हैं एक एक दिन में 24 घंटे हैं मैं एक दिन में 24 में से 36 घंटे काम करूंगा पूरे देश बर में गूमूंगा इस ताना शाही को रोकने के लिए दोस्तों जितनी मेरे अंदर ताकत है मेरे सब कुछ कुर्बान है देश के लिए मेरे तन मन धन सब कुछ कुर्बान है मेरे देश के लिए मेरे खून का एक एक कत्रा मेरे देश के लिए मेरे शरीर का एक एक कत्रा मेरी जिंदगी का एक एक पल मेरे देश के लिए मेरे देश को गचाने के लिए मैं पूरे देश में जाओंगा दोस्ते अब एक बहुत महत्वपून बात करने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना ये लोग इंडिया गठवंदन से पूछते हैं आपका प्रधान मंतरी कौन होगा मैं बीजेपी से पूछता हूँ आपका प्रधान मंतरी कौन होगा आप लोग सोच रहे होंगे केजरीवाल क्या बात कर रहा है मोदी जी होगे नहीं मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे हैं बीजेपी के अंदर मोदी जी ने 2014 में मोदी जी ने खुद ने रूल बनाया था कि बीजेपी के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा सबसे पहले आडवानी जी को रिटायर किया गया उसके प्याद मोडली मरोर जोशी जी को रिटायर किया गया फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया फिर यश्वन सिना को रिटायर किया गया अब मोडी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं तो मैं बीजे बीजे पूछना जाता हूँ आपका प्रदानमंत्री का दावेदार कौन है। दोस्तों अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार बनी तो उसके भी आऊंगा मैं। तो मैं लोगों को देश के लोगों को आगा करना चाहता हूँ। मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे। मोदी जी अमिच्छा को प्रदानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे। मैं पूछना चाहता हूँ मोदी जी से और अमिच्छा जी से ये मोदी की कारंटी पूरी कौन करेगा। क्या मिच्छा मोदी की कारंटी पूरी करेंगे। जब आप अगर जो जो वैसे तो मेरे को लगता मैं भी आँगा उसके ओपर मुझे नहीं लगता इनकी सरकार बन रही है। लेकिन जो जब बीजेपी को वोट देने जाएं, वो ये सोच के जाना कि आप मोदी जी के नाम पे वोट नहीं दे रहें, आप अमिच्छा के नाम पे वोट दे रहें। अब एक खुश ख़बरी है आप लोगों के लिए। अब एक खुश खबरी है सब को बता दे ना जो मैंने बाते कहीं है बड़ी सोच समझ के कहीं है वहां बैटके यही सोच रहा था कचास दिल से दोस्तों पूरे देश के मेरे को बाहर निकले हुए बीस घंटे हो गए इन बीस घंटों के अंदर भी मैंने रात बर मैं जंता से बात कर रहा था लोगों से फोन कर रहा था रात को आंधी आई दी पिछले बीस घंटे में मैंने जो बात चीत करी है कई बड़े बड़े एक्सपर्ट से बात की चुनाव विशलेशकों से बात की सिफरोजिस्क से बात की जंता से बात की फोन पे लोगों से मेरा अपना आखनन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बंगरी मोगी सरकार नहीं दोस्तों अगर मैं गलत हूँ तो मेरे को बताना हर्याना में इनकी सीट कम हो रही है राजस्तान में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है दिल्ली में कम हो रही है जिहार में कम हो रही है महराष्ट में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है बंगाल में कम हो रही है जारखंड में कम हो रही है का बड़ का रही है यू पिमें कंप अरही है बड़ का रही है बड़ एक भी जगे हैं इनकी सीटेन ही बढ़ रही है मेरा अपना मानने और सटप अग्र में भी माग्वा हुचां चल रहा है इनकी 222 dpiツ pro 230 के बीच में SeaT що आ रही है उससे जागा City CR मौधी सरकार नहीं बन रही है केंडरमिक इंडिया घड़कंदन की सरकार बन रही है है आम अदमी party उखbung सरकार का हिस्वागी निकको पूर्ण रजज दिलाएंगे दिल्ली का LG, लोगों का LG होगा, दिल्ली का LG, दिल्ली वादों का LG होगा, गुजराथ से आया हुआ अभी, दिल्ली के लोगों का LG होगा, दिल्ली के लोगों का विकास होगा, एक और पॉइंट है, जब मैं जेल के अंदर था, तो कुछ लोगों ने यह मुद्दा उठाया केजरिवाल सी एंपत से स्तीफा क्यों नहीं देता दोस्तों केजरिवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ मैं अब मंत्री मुख्य मंत्री प्रदान मंत्री यह सब बन्ने नहीं आया इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था कमिशनर की नौकरी छोड़के दिल्ली की जुगियों के अंदर एक नी दो नी तीन नी दस साल तक मैंने दिल्ली की जुगियों के अंदर कांग किया है सुन्दर नगरी और नंदरोदुर की जिलियों पर इंकम टैक्स कमिशनर की नौकरी छोड़के जब मेरे को दिल्ली की जंता ने पहली बार सीम बनाया असूलों के उपर 49 दिन के अंदर सीम पत्से स्टीफा दे लिया था एक चप्रासी की नौकरी कोई नी छोड़ता सीम बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिए तयार होते हैं मैंने खुद से अपने आप सीम की कुर्सी को लाथ मार दी थी 49 दिन के अंदर मेरे लिए सीएम पत इंपोर्टन नहीं है आज मैंने सीएम पत से इस्तीफा क्यों नहीं दिया जेल जाने के बाद दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में इतने राज्यों के चुना हुए इतने राज्यों के चुना हुए दिल्ली के अंदर सबसे एतिहासिक बहुमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-56 परसेंट वोड एक बार 67 सीट एक बार 62 सीट इतने भारी बहुमत से आज तक कोई राज्य की सरकार 75 साल में नहीं जीती इतने भारी बहुमत से जीतने के बागजूद जूटा केस अब उनको पता है वो हमें हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर उन्हें पता अगले 20 साल तक दिल्ली में आम आदमी पार्टी को कोई नहीं रा सकता तो उन्हें एक शड्यंत्र रचा राजनेतिक शड्यंत्र रचा केजरीवाल को जूटे केस में जेल भेज दो केजरीवाल को इस्तीफा देना पड़ेगा केजरीवाल की सरकार गिर जाए उन्हें एक शड्यंत्र रचा मैंने कम मैं भी इस्तीफा नहीं दुनगा तुम अगर जंतंत्र को जेल में कैद करोगे तो जंतंत्र जेल से चलाके दिखाएंगे, सरकार भी जेल से चलाके दिखाएंगे, कदा इसली तो त्तिपा तुमारे ट्रैप में फ़सने वाले नहीं है ये अगर हिमन्त सुरेन साब को भी इस्तीफा नहीं देना चाहिए था जेल से सरकार चलानी चाहिए अगर हमने स्तीफा दे दिया ये तो बड़ा अच्छा है इनके लिए जिस राज्य के अंदर ये चुनाव हारेंगे उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डालदो सरकार गिरादो आज मैं अगर दिली की जेल के अंदर रहके दिली की जेल से स्तीफाली दे रहा वो इस ताना शाही के खिलाफ संघष कर रहा है और इसको समझ डेना केजरिवाल को किसी पद का लाल छनी आएं सी एम तो सौ सी एम की कुर्सी देश के नाम करुबान हो गोई मुझे पता चला मेरे जेल जाने से बहुत लोग भावो क्यों खास कर मेरी माँ बहने महिलाएं बहुत रोई कई उन्हें बहुत मन्नते मांगी मैं सबका बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं जिन पूरी दुनिया भर से करोडों लोगों दुवाएं बेजी उन्हें कि आशिरवात का कमाल है कि आज मैं आप लोगों के बीच में हूं आप लोग सब लोग सुखी रहें देश को तरक्की करें भले भूले आप सब लोग खुब खुश रहें ऐसी मेरी प्रभू से इच्छा भारत मता की